Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल का जो पेपर होने वाला है 24 जुलाई को, तो Gram Samaj से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस वीडियो में हम देखेंगे कृषि के विशेष प्रकार। तो Gram Samaj के पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो पहला तथ्य दिया है एपीकल्चर। तो एपीकल्चर में क्या होता है, व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन हेतु मधुमक्खी पालन होता है। तो एपीकल्चर किससे संबंधित है, याद रखिएगा, मधुमक्खी पालन से। फ्लोरिकल्चर, तो फ्लोरिकल्चर में व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली जो खेती है वह फूलों की खेती होती है। हॉर्टिकल्चर में क्या है, तो हॉर्टिकल्चर जो है ये फलों के उत्पादन से संबंधित है। आर्बरी जो कल्चर है यह विशेष प्रकार के वृक्षों एवं झाड़ियों की कृषि, विशेष प्रकार के वृक्षों एवं झाड़ियों की कृषि जिसमें उनका संरक्षण एवं संवर्धन भी शामिल होता है। नेक्स्ट है हॉर्टिकल्चर। तो यातायात के लिए उन्नति प्रजाति की घोड़ों और खच्चरों, तो घोड़ों और खच्चरों का व्यापारिक स्तर पर पालन होता है हॉर्टिकल्चर में। वर्मीकल्चर में क्या है, तो इसमें केचुए पालन से संबंधित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका ओलिविकल्चर। तो व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली जैतून की खेती, तो जैतून की खेती क्या होगा आपका, ओलिविकल्चर। नेक्स्ट है आपका मेरीकल्चर। तो मेरीकल्चर में समुद्री जीवों के उत्पादन की क्रिया होती है। ओलेरीकल्चर में क्या है, तो इसमें सब्जियों की कृषि है। पिसीकल्चर में, पिसीकल्चर में मछली पालन। विटीकल्चर में क्या है, तो इसमें अंगूर उत्पादन, ठीक है, तो अंगूर उत्पादन से संबंधित है विटीकल्चर। सेरीकल्चर, तो इसमें रेशम पालन की क्रिया जिसमें सहतूत आदि की कृषि भी शामिल है। तो रेशम पालन, शहतूत कृषि, ठीक है, सेरीकल्चर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका सिल्वीकल्चर। तो सिल्वीकल्चर में वनों के संवर्धन एवं संरक्षण से संबंधित है। वहीं पर एरिपोनिक, एरिपोनिक में क्या होता है, तो मृदा रहित जो कृषि है, पौधों को हवा में उगाना होता है, ठीक है। तो एरोपोनिक में जो है पौधों को हवा में उगाया जाता है, जैसे कि आप जो हाइड्रोपोनिक पढ़ते हो तो हाइड्रोपोनिक में क्या है, जल में जो है उगाया जाता है पौधों को। सोल क्रॉपिंग क्या है, तो किसी भी एक फसल किस्म को शुद्ध रूप से उगाना क्या है, सोल क्रॉपिंग, सोल। मोनोकल्चर, तो मोनोकल्चर में क्या होता है, किसी सोल क्रॉप को निश्चित भूमि पर लगातार उगाना परंतु वर्ष में एक ही फसल लेना मोनोकल्चर के तहत होगा। तो दोस्तों यह तीन मिनट के वीडियो रहा है, इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिवीजन के लिए काफ़ी हेल्प करेगा। Thanks for watching.